स्वागत है दोस्तों आप सबका आज की इस धमाकेदार वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करेंगे Spain versus Portugal cricket match के dream11 team prediction के बारे में। सो दोस्तों वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि बेस्ट विनिंग टीम कैसे बनानी है, पिच रिपोर्ट कैसे देखनी है, साथ ही कितने बल्लेबाज, कितने गेंदबाज, कितने ऑलराउंडर आपको अपनी टीम में लेने हैं, सबके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो की। तो जैसा कि आप देख रहे हो, European cricket international Spain 2023 के पहले match में स्पेन का सामना पोर्तुगल से होने जा रहा है। मॉन्टजुइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में ये match खेला जाएगा। match की जानकारी अगेन आपको बता दूं, पहला match है ये इस सीरीज का, स्पेन वर्सेज पोर्तुगल। 25 नवंबर 2023 को एक बज के पंद्रह मिनट पे ये match शुरू होगा। मॉन्टजुइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में ये match खेला जाएगा। match के पूर्व अवलोकन की बात करते हैं तो देखिए, पोर्टुगल इस सीजन का अपना पहला match खेल रही है। पोर्टुगल ने अपने पिछले पांच मैचों में तीन match जीते, दो match हारे, जबकि स्पेन भी इस सीजन का अपना पहला match खेल रही है। स्पेन ने अपने पिछले पांच मैचों में तीन match जीते, दो match हारे हैं। दोनों टीमें आखिरी बार dream11 European cricket championship दो दो हज़ार बाईस के ग्रुप ए match सत्रह में एक दूसरे के खिलाफ खेली थी, जहां प्रिंस डिमान ने 115 match फैंटेसी अंकों के साथ स्पेन के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक बनाए, जबकि राना सर्वर 126 match फैंटेसी पॉइंट के साथ पोर्टुगल के लिए फैंटेसी पॉइंट लीडर बोर्ड पर नंबर वन थे। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं सो देखिए, मॉन्टजुइक ओलंपिक ग्राउंड बार्सिलोना में ट्रैक काफ़ी संतुलित है, जिसमें बल्लेबाज और गेंदबाज दोनों को मदद मिल सकती है। पिछले पांच मैचों में इस मैदान पर पहली पारी का औसत स्कोर एक सौ चौंतीस रन है। इस मैदान पर तेज गेंदबाज काफ़ी सफल रहे। उन्होंने इस मैदान पर कुल गेंदबाजी फैंटेसी अंक का एक बड़ा हिस्सा अर्जित किया है, इसलिए अपनी फैंटेसी टीम के लिए तेज गेंदबाजों को चुनना एक अच्छा विकल्प होगा। सीधे मुकाबलों की बात करते हैं तो इन दो टीमों के बीच खेले गए दो मैचों में स्पेन ने एक और पोर्टुगल ने एक match जीते हैं। स्पेन की गेंदबाजी ने अपने टीम के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक अर्जित किए, जबकि ऑलराउंडर ने पोर्टुगल के लिए सबसे अधिक फैंटेसी अंक प्राप्त किए। बात करते हैं तीन बल्लेबाज विकेट कीपर की, तो पहला है स्नेहित रेड्डी, तीन मैचों में उनतीस रन बनाए, दो विकेट लिए। दूसरा है शान गोम्स, पांच मैचों में एक सौ इकतालीस रन बनाए। तीसरा है मोहम्मद बाबर, तीन मैचों में एक सौ बारह रन बनाए, दो विकेट लिए। गेंदबाजों की बात करते हैं तो पहला है राजा आदिल, पांच मैचों में सात विकेट ले चुके हैं। दूसरा है जुनैद खान, तीन मैचों में तेईस रन बनाए, दो विकेट लिए। तीसरा है मोहम्मद आतिफ, पांच मैचों में पांच विकेट ले चुके हैं। बात करें ऑलराउंडर खिलाड़ियों की तो पहला है हमजा सलीम डार, तीन मैचों में सत्तानवे रन बनाए, चार विकेट लिए। दूसरा है नजम शहजाद, तीन मैचों में पचहत्तर रन बनाए, तीन विकेट लिए। तीसरा है फ्रेंसोइस स्टोमन, तीन मैचों में इकतीस रन बनाए, दो विकेट लिए।
बात करें कप्तान और उपकप्तान के सुझाव की तो देखिए हमजा सलीम डार, इन्होंने तीन मैचों में सत्तानवे रन बनाए, चार विकेट लिए। कप्तान के तौर पे बढ़िया विकल्प है। उप कप्तान के तौर पे अगर आप देखें तो Raja Adil one of the best option है। इसके अलावा दोनों टीमों के स्क्वाड की बात करें तो आप देखिए स्पेन का स्क्वाड एंड पोर्टुगल का स्क्वाड दोनों ही हमारे सामने अवेलेबल है। अब बनी बनाई फैंटेसी टीम की अपन बात कर लेते हैं। सो विकेट कीपर के तौर पे अवेश अहमद को आपको लेना है। बल्लेबाज के तौर पे स्नेहित रेड्डी, शान गोम्स, यासिर अली, सुमान घिमेरे को लेना है। ऑलराउंडर के तौर पे हमजा सलीम डार, प्रिंस डिमान, नजाम शाहजाद को लेना है। गेंदबाज के तौर पे राजा आदिल, जुनेद खान एंड मती उर रहमान को लेना है। कप्तान आप शान गोम्स को बनाएंगे, उपकप्तान आप स्नेहित रेड्डी को बना सकते हो। सो ओवरऑल अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है, कुछ सीखने को मिला है, बनी बनाई फैंटेसी टीम आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करिए। चैनल पे पहली बार आए हो मेक श्योर कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.